तो हे गाइस, कैसे आप सब लोग? I hope कैसे लोग बहुत ही अच्छे होंगे। गाइस मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. और आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं एफएक्स के बारे में कुछ और टूल्स जिनका आज जो हम यूज़ करने वाले हैं, राइट। ओके, लास्ट वीडियो के अंदर हमने जो कलर ओवरले, ग्रेडियंट ओवरले और साथ ही साथ हमने स्ट्रोक वगैरह ये सब जो कुछ बेसिक चीज़ें जो है देख ली थी। आज हम थोड़ा सा अलग चीज़ में जाने वाले हैं जो कि है drop shadow, right, glow, outer glow, inner glow, right, इन सब चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर हम जो है देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं पहले यहाँ पे एक टेक्स्ट लिख लेता हूँ और टेक्स्ट यहाँ पे लिख लेते हैं, let's say okay यही वाला लिख लेते हैं A M G, so A M G, right. इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और इसके साथ में इसी के ऊपर जो है हल्का सा इसका कलर जो है वाइट कर देते हैं ताकि एक अच्छी विजिबिलिटी हमारे पास में यहाँ पे आ जाए, ठीक है। इसका कलर कर देते हैं हम वाइट और इसका जो वेटेज है इसको भी बढ़ा देते हैं, सो let's say bold कर देते हैं इसको। साथ ही साथ इसका ये जो हमारे पास में ट्रैकिंग है इसको ट्रैकिंग को भी कम कर देते हैं, ठीक है। लाइन हाइट सही, लाइन हाइट की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि हमारे पास में कोई डबल टेक्स्ट नहीं है, सिंगल टेक्स्ट है, सिंगल लाइन है, सो लाइन हाइट करने का कोई फ़ायदा है भी नहीं, ठीक है। ओके, स्टार्ट करते हैं। सो ये हमारे पास में है एक टेक्स्ट ए एम जी, पर क्या अभी यहाँ पे ये अच्छे तरीके से आप इसको देख पा रहे हो? नहीं, राइट। अगर आप नहीं देख पा रहे तो हमारे पास में जो है कई बार ऐसा होता है कि हमें जो है अपने बैकग्राउंड से स्टैंड आउट कराने के लिए इसको या तो शेडो देनी पड़ती है या ग्लो देना पड़ता है, ठीक है। और वो कैसे देते हैं अभी देखते हैं। सी एफ एक्स में गए, स्टार्ट करते हैं ड्रॉप शेडो। सबसे सिंपलेस्ट शेडो हमारे आती है, ठीक है। इसको रीसेट टू डिफॉल्ट कर देते हैं ताकि ये सारे के सारे डिफॉल्ट में चले जाएं। सो ये है डिफॉल्ट शेडो, कुछ इस टाइप की होती है डिफॉल्ट शेडो। मैं एक बार ओके करता हूँ और यहाँ से आप इसको जो है close and show and hide करके भी जो आप देख सकते हैं। सो इस टाइप से देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा एक इफेक्ट देखने को मिला है, बट उतना अच्छा इफेक्ट है नहीं, लेकिन आप जो है उसका अच्छा इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ब्लेंड मोड हमेशा मल्टीप्लाई, याद रखिएगा एक चीज, अगर आपके पास अभी नोटबुक है तो लिख लीजिएगा, अगर कभी भी आप ब्लैक के साथ में प्ले कर रहे हो, मतलब कि शेडो बना रहे हो, डार्क चीज कर रहे हो, तो मल्टीप्लाई का यूज करेंगे ब्लेंड मोड, ठीक है। वेयर एज अगर आप व्हाइट के साथ में कुछ ग्लो देने की बात कर रहे हो, राइट, सो उन सब चीज़ों के अंदर कौन सा यूज करेंगे, स्क्रीन, राइट। यानी कि ये जो आ, क्या होते हैं ब्लेंड मोड्स के बारे में जब अपन देखेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा मल्टीप्लाई और स्क्रीन ही क्यों यूज करते हैं, ये सब अपन ब्लेंड मोड्स वाली क्लास के अंदर ही देखेंगे, ठीक है। बट अगर अगर आपको जो है कुछ नहीं समझ में आ रहा तो बस आप मल्टीप्लाई करके ड्रॉप शेडो को जो आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। ओपेसिटी आप बढ़ा सकते हैं, कितनी ज़्यादा ओपेसिटी या हार्श आपको शेडोज चाहिए वो आपके ऊपर है। डिस्टेंस यानी कि अगर let's say हमारे पास में एक साइड से लाइट आ रही है तो कितना कितनी दूर से वो लाइट हमारे पास में ये शेडो बननी चाहिए वो आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। स्प्रेड, कितनी ज़्यादा स्प्रेड होगी वो आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। साइज उसका कितना रहेगा, बहुत ज़्यादा जो है शार्प शेडो है, लाइक अगर मैं साइज कम कर दूँ तो शेडो देख सकते हैं बहुत ज़्यादा शार्प हो रही है। वेयर एज अगर आप शेडो को साइज बढ़ाओगे तो ये हल्का सा एक सॉफ्ट वाला आपको यहाँ पे जो है ट्रांजिशन देखने को मिल जाएगा। सो, ये होती है हमारी शेडो। अब, अब अगर मैं इसको ओके करता हूँ, सो अगर आप देखिए इससे ज़्यादा अच्छा ऐसा दिख रहा है, क्यों? क्योंकि हम हमारे पास में ये जो स्टैंड आउट हो रहा है हमारे पूरे बैकग्राउंड से, ठीक है। तो ये होती है drop shadow. So I hope कि ये ड्रॉप शेडो आपको किस तरीके से यूज़ करना है ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, फिर आता है आउटर ग्लो। इन दोनों के बारे में आज अपन देखने वाले, एक ड्रॉप शेडो और एक outer glow. Outer glow basically होता है ग्लो देना एक काफ़ी अच्छी तरीके से। इसको मैं रीसेट टू डिफॉल्ट कर देता हूँ। सो ये डिफॉल्ट ग्लो है जो कि बिल्कुल भी शो नहीं हो रहा, लेकिन अगर मैं इसको ओके करके इसको आउटर ग्लो को शो हाइड करूँ तो मैं आपको समझ में आएगा। देखिए इसका पहले तो साइज़ बढ़ाते हैं। सो ये होता है साइज़ इसका, कितना ज़्यादा आपको ग्लो चाहिए, ओपेसिटी कितनी ज़्यादा चाहिए वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। ये कलर है, ठीक है। अच्छा, ड्रॉप शेडो के अंदर भी सेम यही से कलर आपको मिल जाता है। सो कलर आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, red, white, blue, yellow, green, whatever you want, right. So इसको अपन अभी के लिए वाइट ही रहने देते हैं बिकॉज ये वाइट में काफ़ी अच्छा लग रहा है। स्प्रेड सेम चीज़ है, कितनी ज़्यादा स्प्रेड के साथ में आपको जो ये ग्लो देना है। टेक्निक सॉफ्टवेयर चाहिए या प्रिसाइज चाहिए, अब दोनों में अंतर क्या है, लेट्स सी. देखो अभी अगर मैं साइज कम कर रहा हूँ तो यहाँ पे हमारे पास में किस टाइप का एक इफेक्ट आ रहा है, है ना। वहीं अगर इसको सॉफ्टवेयर करूँ तो एक अच्छा खासा ट्रांजिशन अपने को यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। ज़्यादा कोई आ, बहुत ज़्यादा जो है खतरनाक वाला जो ट्रांजिशन तो नहीं है, लेकिन एक बहुत छोटा सा डिफरेंस हमको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। सो ये होता है हमारा आउटर ग्लो, जिसके अंदर हमारे पास में अगर अच्छा नॉइस अगर आपको चाहिए ना, लेट्स से मैं आपको अगर दिखाऊं तो नॉइस का क्या मतलब होता है, मैं थोड़ा सा जूम जूम इन करता हूँ। सो नॉइस का मतलब होता है ये ये जो पिक्सलेटेड इफेक्ट होता है। So if you want this thing आप ये कर सकते हो। अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इस नॉइस को जीरो कर दीजिए। तो अगर अब अगर मैं जाके दिखाऊं तो यहाँ पे कोई भी आपको पिक्सलेटेड इफेक्ट नहीं देखने को मिलेगा। सो आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा आउटर ग्लो और ड्रॉप शेडो के बारे में। अगर समझ में आया तो वीडियो को, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।